हेलो बच्चों, welcome to vidyamandir classes. बच्चे मैं आपके क्विज नंबर फाइव का सॉल्यूशन लेकर के आया हूँ, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आप ये क्विज को आपने अटेम्प्ट करा होगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल क्या था बेटा? पहला सवाल था आपका कि दो पॉइंट है, point A and point B के बीच में आपसे पूछा है इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस क्या होगा इस पूरे सर्किट में, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे भी एक वायर है, थोड़ा अगर शायद आपको नहीं दिख रहा हो मैं ड्रॉ कर देता हूँ, ये भी एक वायर है, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखोगे बेटा तो सबसे पहला चीज हमें दिख रहा है कि ये वाला कैपेसिटर, ये और ये, ये तीनों एक दूसरे के पैरेलल में है, पहला चीज तो हमें दिख गया। एंड दूसरा कि ये और ये दोनों बेसिकली शॉर्ट सर्किट हो जाना है, कोई काम नहीं हो रहा है इसका, है ना। क्यों ऐसा कह रहा हूं? ऐसा इसलिए कह रहा हूं कि अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसका दोनों एंड एक्चुअली में सेम पॉइंट सेम पोटेंशियल पे आ जाता है। ये दोनों सर्किट, ये दोनों कैपेसिटर के जो दोनों एंड है वो दोनों सेम पोटेंशियल पे आ गया, इसका मतलब ये क्या हो गया, शॉर्ट सर्किट। तो अगर आप इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करके इसका डायग्राम बनाओगे तो मैं आपको दिखाता हूं क्या बन जाएगा, इसका डायग्राम बन जाएगा कुछ ऐसा, ऐसा बन जाएगा। ये हो गया आपका पहला तीनों कैपेसिटर जो कि आपका पैरेलल में बनता हुआ दिख रहा है, और उसके बाद फिर ये तो हो गया गायब, बस बच गया सिर्फ और सिर्फ ये, यानी कि यहाँ पे एक और कैपेसिटर आ जाएगा आपका। तो ये क्या बनते जा रहा है, ये बन रहा है बेटा, ये हो गया सी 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 और ये सी है, ठीक है ना। यानी कि ये हो गया आपका सी बाई थ्री और ये सी, सॉरी सी बाई थ्री नहीं, सॉरी ये है आपके पैरेलल में कैपेसिटर है, मेरे दिमाग में रजिस्टर रह गया, तो ये कैपेसिटर है, तो ये क्या हो गया थ्री सी और ये हो गया सी। तो यानी कि अगर आप इसका इक्विवेलेंट डायग्राम बनाओगे तो क्या बन जाएगा, ये हो जाएगा आपका ऐसा कुछ, और ये हो गया आपका थ्री सी और ये हो गया सी, ठीक है। अगर इन दोनों का सीरीज कॉम्बिनेशन आप करेंगे तो आपका आंसर क्या आने वाला है, आपका आंसर आने वाला है three C into C upon three C plus में C, three C by four, three C plus C, यानी कि three C upon four, this is the C equivalent, ठीक है। ये हो गया। बस इसमें ध्यान यही देना था कि जो आपका ये है, अगर आप ध्यान से देखो, मैं इसको थोड़ा अलग कलर के पेन से मार्क कर देता हूँ, जो ये वाला पार्ट है ये क्या हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसका दोनों एंड एक्चुअली सेम पोटेंशियल पे आ जा रहा है, तो ये क्या हो गया, शॉर्ट सर्किट हो गया, ठीक है। तो पहला हो गया। आगे चलते हैं दूसरे सवाल पे चलते हैं। दूसरा सवाल क्या है, दूसरा सवाल में बोला है कि पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का एक प्लेट को स्प्रिंग से बांध दिया गया है, ठीक है। एंड उसके बाद फिर आ, ऑब्वियस सी बात है कि चार्ज इस पे अपना अपना दिया हुआ है। और अब होगा क्या, आप ध्यान से समझिए, अगर ये प्लेट फ्री होता तो दोनों प्लेट अगर फ्री होता तो दोनों अट्रैक्शन के वजह से चिपक जाता। हमें पता है कि दोनों प्लेट एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं कुछ फोर्स से, तो हमें पता है वो फोर्स कितना लगाता है बेटा। जो मान लीजिए ये पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है तो इन दोनों पे फोर्स लगता है, लेट सपोज ये फोर्स एफ है, वो फोर्स कितना आता था, वो फोर्स आता था Q square upon Q square upon two A epsilon naught आया था वो फोर्स, ठीक है, ये आया था फोर्स एक्चुअली में। अब मैं पॉइंटर भी ठीक कर लेता हूँ, ये पॉइंटर मेरे लिए यही ठीक है, ठीक है। तो ये आया था फोर्स। अब आपने क्या करा कि जो आपका ये पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है उसको, उसका एक प्लेट को आपने स्प्रिंग से कनेक्ट कर दिया। किससे कनेक्ट कर दिया? स्प्रिंग से कनेक्ट कर दिया। इसका मतलब ये है कि जब ये दोनों प्लेट आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे होंगे तो यहाँ पे स्प्रिंग में एक फोर्स लग रहा होगा जिसको आप रिस्टोरिंग फोर्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये जो स्प्रिंग फोर्स होगा जिसको आप रिस्टोरिंग फोर्स बोलेंगे, और यहाँ पे एक फोर्स जो लग रहा होगा प्लेट के बीच में, ये दोनों फोर्स यहाँ पे बैलेंस आउट हो जाएंगे, ठीक है। अब इन दोनों को हमें क्या करना है, इक्वेट करना है। तो ये हो जाएगा आपका कितना, k इंटू एक्स, ठीक है, और ये F है, यानी कि आपसे यही पूछा है कि इलोंगेशन कितना होगा स्प्रिंग के अंदर। यानी कि अगर आप यहाँ पे बेटा दोनों फोर्स को इक्वेट करेंगे तो k x is equal to Q square, K x is equal to Q square upon two A epsilon naught आ जाएगा, ठीक है। यानी कि यहां से आपका जो x आ जाता है वो कितना आ जाता है, Q square upon two A epsilon naught K, ठीक है, Q square upon two A epsilon naught K, यानी कि कौन सा होगा, Q square upon two K epsilon naught A, this is your answer, ठीक है। तो ये दूसरा था, आगे चले तीसरे पे। तीसरा क्या बेटा, तीसरे में दे रखा है कि भैया potential between A and B, sorry A and B का पोटेंशियल क्या होगा। देखते हैं इसको, ये एक अच्छा सवाल है, थोड़ा ध्यान से देखें। इस बीच में आपने एक पॉइंट को आपने क्या कर दिया, अर्थ कर दिया, यानी कि ये वाला पॉइंट आ जाएगा जीरो वोल्ट पे। किस पे आ जाएगा, जीरो वोल्ट पे। अब इसको फिलहाल भूल जाओ कि ये जीरो वोल्ट पे था, इसका एक सिंप्लीफाइड सर्किट बनाओ। आप ध्यान से देखो कि ये सारे के सारे जो कैपेसिटर हैं वो सबके सब सीरीज में है, तो ये सारे कैपेसिटर का अगर कॉम्बिनेशन आप निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, वन अपॉन सी इक्विवेलेंट, सब सीरीज में है तो one upon C equivalent is equal to one upon two C plus one upon two C plus one upon two C, ये थोड़ा मार्कर मुझे ले रहा है, कोई बात नहीं, one upon two C plus one upon C. अब अगर आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो आप ध्यान से देखें कि आपको यहाँ पे क्या मिलते दिखता है, one upon C equivalent is equal to आपका आ जाएगा ये टू वन वन वन, यानी कि two plus three five upon two C, five upon two C. So आपका सी इक्विवेलेंट आ गया बेटा टू सी अपॉन फाइव। अब टू सी अपॉन फाइव जैसे मुझे सी इक्विवेलेंट दिखा तो मैं कह सकता हूं कि इस बैटरी ने टोटल कितना चार्ज सप्लाई किया होगा, वो मैं कह सकता हूं। तो Q is equal to C V है ना, C equivalent, C equivalent into V, और सी इक्विवेलेंट आ गया था two C upon five into V आपको दे रखा है टेन वोल्ट, यानी कि आपका ये आ जाएगा बच्चे कितना फोर सी। चार्ज कितना आ गया फोर सी के इतना इक्वल आ गया। अब मैं कह रहा हूं कि अगर ये फोर सी के इक्वल चार्ज आया, यानी कि इस सारे जितने भी कैपेसिटर है सबके सबके ऊपर कितना चार्ज है फोर सी कुलम। सी क्या है, ये कुलम मत समझ लेना, C is actually the capacitance, ठीक है। फोर सी के इक्वल चार्ज है। अगर मैं कह रहा हूं कि अगर फोर सी के इक्वल चार्ज है हर कैपेसिटर के ऊपर, तो मैं इस सिर्फ और सिर्फ इस वाले कैपेसिटर जो सी कैपेसिटेंस वाला कैपेसिटर है, सिर्फ इसके अक्रॉस में पोटेंशियल ड्रॉप निकालना चाहता हूं। पोटेंशियल ड्रॉप कितना आ जाएगा, potential drop across C, across C कितना आ जाएगा आपका, आ जाएगा सी इंटू वी सी, जो इसके across potential drop, sorry Q upon C. तो Q कितना है four C and C this is, तो कितना आ गया ये फोर वोल्ट आ गया। कितना आ गया फोर वोल्ट। यानी कि जो पोटेंशियल ड्रॉप आपको दिख रहा है C के अक्रॉस वो दिख रहा है फोर वोल्ट, यानी कि this point and this point, ये है जीरो वोल्ट पे और ये होगा मान लीजिए V। अब आप ध्यान से समझो कि अगर ये जीरो है और ये V है, आपको पता है कि भैया ये इसका पॉजिटिव टर्मिनल है, मतलब कि ये होगा इधर पॉजिटिव उधर नेगेटिव, यानी कि ये हाई पोटेंशियल पे होगा और ये लो पोटेंशियल पे होगा। इसका मतलब ये हुआ कि जीरो है तो ये हो जाएगा आपका फोर वोल्ट। किस पे हो जाएगा ये, ये हो जाएगा आपका फोर वोल्ट हो जाएगा, ठीक है। यानी कि पॉइंट बी का पोटेंशियल आ गया फोर वोल्ट। अब आप ध्यान से देखो कि यहाँ पे बैटरी है ये, तो बैटरी है टेन वोल्ट का, बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल अगर फोर वोल्ट पे है और टेन वोल्ट का बैटरी है तो नेगेटिव टर्मिनल कितने पे आएगा, फोर में से आप टेन को माइनस करेंगे तो it will give you minus six volt. यानी कि अगर ये पॉइंट माइनस सिक्स वोल्ट पे है तो ऑब्वियस सी बात है पॉइंट ए भी माइनस सिक्स वोल्ट पे ही होगा। तो सीधा सीधा हमें पता चला कि पॉइंट ए है माइनस सिक्स वोल्ट पे और पॉइंट बी है आपका फोर वोल्ट पे, यानी कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो, करेक्ट होगा। आ, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में थोड़ा सा मिसिंग है, ऑप्शन नंबर डी में यहाँ पे फोर वोल्ट भी होना है बेटा, देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। तो minus four volt, sorry minus six volt and four volt is the potential of point A and B respectively, ठीक है। So option number D is correct. Option number D में आपको जब क्विज हुआ होगा तो वहां पे फोर वोल्ट लिखा हुआ होगा, गलती से यहाँ पे टाइपिंग एरर हो गया, तो minus six volt and four volt, ठीक है, ध्यान से देख लीजिएगा एक बार। चलिए अगले सवाल पर चलते हैं।
अगला सवाल क्या है? अगला सवाल है बेटा, बोला है कि find the charge on capacitor in steady state. सबसे इजी सवाल होता है ऐसे सवाल। स्टेडी स्टेट, यहाँ पे स्टडी हो गया, थोड़ा सा इसको करेक्ट कर देंगे, ये स्टेडी है, ठीक है, कोई बात नहीं, हो जाता है कभी कभी। तो ये स्टेडी स्टेट है। स्टेडी स्टेट का मतलब क्या है कि कैपेसिटर फुली चार्ज है, और आपको पता है कि जब कैपेसिटर पूरा चार्ज होता है तो ये एक इंसुलेटर की तरह बिहेव करता है। इसका मतलब ये हुआ कि इस ब्रांच से कोई भी करंट पास नहीं करेगा, ठीक है। तो अगर स्टेडी स्टेट की बात करूं, इन स्टेडी स्टेट जो इफेक्टिव सर्किट होगा, जो स्टेडी स्टेट की बात करूं, जो आपका इफेक्टिव सर्किट होगा वो क्या हो जाएगा बच्चे, वो हो जाएगा ये 5 ओम का रजिस्टर तो रहेगा ही, ठीक है, एंड ये 24 वोल्ट का बैटरी भी रहेगा, और उसके पास में एक और 3 ओम का रजिस्टर है वो भी रहेगा, है ना, कुछ इस तरीके से 3 ohm and this is 24 volt. बीच वाले में तो कोई करंट ही नहीं है, यानी कि जब इसमें कोई करंट है नहीं तो इसका कोई काम रहा नहीं, तो हमारे पास ये बच गया। तो बेसिकली मुझे इन दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल ड्रॉप चाहिए, मैं आसानी से निकाल सकता हूं। कैसे? पहले मैं करंट निकाल लूंगा, इसमें करंट निकाल लिया कितना आ जाएगा, current is equal to I is equal to 24 upon five plus three, five plus three यानी कि ये आपका आ जाएगा बेटा 3 एम्पियर का करंट आ गया। करंट कितने का आ गया? 3 एम्पियर का। जब आप कह रहे हो कि इसमें करंट 3 एम्पियर का है, इसका मतलब ये हुआ कि इस 5 ओम के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप कितना हो जाएगा, 15 वोल्ट। कितना हो जाएगा? 15 वोल्ट। जब ये 15 वोल्ट का पोटेंशियल ड्रॉप यहाँ पे है तो यहाँ पे भी पोटेंशियल ड्रॉप कितना आएगा, 15 वोल्ट का। और मुझे पता है जब 15 वोल्ट का पोटेंशियल ड्रॉप यहाँ पे है तो इसका तो कोई काम है ही नहीं। क्यों? क्योंकि इसमें कोई करंट ही नहीं है। जब रेजिस्टर में कोई करंट पास ही नहीं कर रहा तो उसके अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप जीरो हो गया। तो पूरा का पूरा 15 वोल्ट किसके अक्रॉस रहेगा, इस कैपेसिटर के अक्रॉस। यानी कि potential drop, potential drop across capacitor in steady state कितना हो जाएगा, in steady state is equal to 15 volt. जब ये 15 वोल्ट आ गया तो क्या मैं चार्ज भी निकाल सकता हूं? चार्ज क्या होता है बेटा? चार्ज होता है आपका Q is equal to CV। तो C आपको दे रखा है कितना, C दे रखा है 2 माइक्रोफैराड एंड 2 माइक्रोफैराड, और पोटेंशियल आ गया आपका पोटेंशियल आया था 15 वोल्ट, ठीक है, 15 वोल्ट, तो यानी कि ये आ गया आपका 30 microcoulomb is the charge on this capacitor, ठीक है। So this is answer A. आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्या है बेटा? नेक्स्ट बोला है कि आपको इस सर्किट में कैपेसिटर इनिशियली चार्ज था, ठीक है, इनिशियली जो है ये कैपेसिटर चार्ज है। अब t is equal to zero पे हमने इसके स्विच को क्लोज कर दिया। क्लोज कर दिया मतलब इसको हमने ऐसा बेसिकली जो आप बोलते हो स्विच को ऑन कर देना, क्लोज करने का मतलब स्विच को ऑन कर देना, ठीक है। The time at which current becomes 2.5 micro ampere, कि इस सर्किट में करंट 2.5 माइक्रो एम्पियर कब होगा। तो सबसे पहली बात आपको उम्मीद करते हैं कि इक्वेशन याद होगा current in the circuit. Current in the circuit क्या होता था बेटा? जो कैपेसिटिव सर्किट होता था या आरसी सर्किट होता था, I is equal to I naught into E पे power minus T upon tau, ये आपका करंट का इक्वेशन होता था। और टाउ क्या होता था? Tau is equal to R C. तो ये चीजें हम देखेंगे अभी जब हमें यूज करना होगा। तो पहले तो हमें बोला है कि भैया जब सर्किट में 2 माइक्रो एम्पियर का करंट होगा तो वो टाइम क्या होगा वो बताना है, ठीक है। तो हम लिख लेते हैं I is equal to I naught क्या है, आई नॉट आ जाएगा V upon R into E पे power minus T upon tau. I दे रखा आपको twenty two point five, sir twenty two point five micro ampere, two point five into ten power minus six is equal to V कितना है बच्चे, V आपको हम निकाल लेंगे, V एक्चुअली ये दिख रहा है आपको, जो ये पोटेंशियल ड्रॉप होगा कैपेसिटर के अक्रॉस, यानी कि fifty upon five, fifty upon five, this is V, ठीक है, अपॉन आर। मैं एक बार अलग से V निकाल के आपको दिखा देता हूँ, नहीं तो कुछ बच्चे को हो सकता है डाउट आ जाए कि जो पोटेंशियल ड्रॉप आएगा इसके अक्रॉस, पोटेंशियल ड्रॉप V, V क्या आ जाएगा, Q naught upon C, यानी कि 10 वोल्ट आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 10 वोल्ट। सो ये आ गया 10 अपॉन आर कितना है बच्चे, आर है 2 मेगा ओम, 2 इंटू टेन पे पावर सिक्स इंटू ई पे power minus T upon tau, minus T upon tau, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई करा जाए, थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें क्या दिखेगा, ये खत्म हो जाएगा 10 पे पावर 6 वाला पावर, फिर बचेगा क्या, ये हो गया 4, तो आपके पास आ जाता है, और ये 4 से 2 हो गया, सो आपके पास आ जाता है बच्चे ई पे power minus T upon tau is equal to 2, नहीं ये थोड़ा गड़बड़ हो गया, E upon T upon tau, E is sorry E पे power T upon tau is equal to 2 आ गया, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, दोनों तरफ लॉग ले लेंगे, नेचुरल लॉग ln e पे power minus t upon tau is equal to ln two, so you will get t, sorry फिर से माइनस लिख दिया मैंने, गलती हो गई, इसको ठीक कर लिया जाए, माइनस, ठीक है। तो t upon tau is equal to L N two, L N two का वैल्यू आपको दे रखा है 0.69। आपको पता है कि जब बेस और ये आर्गुमेंट दोनों सेम है तो ये हटके सिर्फ पावर वाला आ जाएगा। तो अब इसको सिंप्लीफाई कर देते हैं, t upon tau is equal to 0.69 and t is equal to क्या निकल के आ जाएगा 0.69 into tau. Tau क्या था, आर सी, टाउ क्या था, आर सी, तो 0.69 into R is, R क्या था बच्चे, आर था आपका 2 मेगा ओम, 2 इंटू टेन पे पावर 6 इंटू सी क्या था, सी था आपका 5 माइक्रोफैराड, यानी कि 5 इंटू टेन पे power minus six, so you will get 6.9 second. 6.9 second is the time after which current in the circuit will become 0.2.5 microampere. It means answer is B. तो ये क्या दे रखा है बेटा, ये आपको दे रखा है कि आपको एक सर्किट दे रखा है, लैडर सीरीज है, ठीक है, इसका आपको इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकालना है, ठीक है। आपको मैंने अभी ये, अ, बताया था थोड़ी देर पहले कि एक्चुअली में क्या है कि लैडर सीरीज में हम क्या करते हैं कि आप एक लैडर को अगर ढक लेते हो तो रिमेनिंग सर्किट भी एज इट इज आपके इनिशियल सर्किट के जैसा दिखता है, ठीक है। तो आप इसको सिंप्लीफाई करके इस सर्किट को ऐसा बना सकते हो बेटा, इस सर्किट को आप ध्यान से देखें, ऐसा आप बना सकते हैं, ठीक है। ये आपका टू सी हो गया, ये आपका सी हो गया, और जो रिमेनिंग था उसको आप सी इक्विवेलेंट बोल सकते हैं कि ये क्या था आपका सी इक्विवेलेंट था, ठीक है। ये हो गया आपका पॉइंट बी और ये हो गया पॉइंट ए, ठीक है। कैलकुलेशन को थोड़ा सा आसान बनाने के लिए मैं सी इक्विवेलेंट को एक्स लिख देता हूं, ठीक है। अब आप ध्यान से देखिए कि ये टू सी और ये सी इक्विवेलेंट किसमें है, सीरीज में है, और ये combination of two C and C equivalent किसमें है, ये आपका सी के साथ पैरेलल में है। तो अगर मैं पूरे इस सर्किट की बात करूं, पूरे सर्किट का भी तो इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस सी इक्विवेलेंट ही है, यानी कि एक्स के इक्वल ही है। यानी कि अगर मैं इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस लिखूंगा तो कितना आ जाएगा बच्चे, ये आपका आ जाएगा two C into X upon two C plus X, and ये इसके साथ पैरेलल में है तो आ जाएगा यहाँ पे C and it is equal to X, ठीक है, it is equal to X.
तो इसको अगर आपने सिंप्लीफाई करा तो सिंप्लीफाई करके क्या मिलेगा, यहाँ पे हमें सिंप्लीफाई करके मिल जाएगा two c x upon two c plus x is equal to x minus c. ठीक है, इसको और सिंप्लीफाई करें, इसको सिंप्लीफाई किया तो हमें मिल जाएगा two c x is equal to two c plus x into x minus c into x minus c. ठीक है, x minus c ये हमें मिल गया। ठीक है, अगले पेज पे करते हैं इसको थोड़ा। क्या था हमारा, two c x is equal to two c x, two c x, अरे यार टू सी एक्स प्लस नहीं टू सी प्लस एक्स था, sorry, two c plus x into x minus c. ठीक है, इसको अपने को सिंप्लीफाई करना है तो सिंप्लीफाई कर लेते हैं। यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगा two c x is equal to two c x plus x square minus two c square and minus c x, minus c x. ठीक है, अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करें तो ये तो गायब हो गया, तो हमारे पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनता दिखेगा, वो क्या दिखेगा, x square minus c x minus two c square it is equal to zero. अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे बच्चे तो हमें मिल जाएगा x and it is equal to minus c plus minus under root of b square, मतलब सी स्क्वायर, और प्लस में आपका आ जाएगा फोर इंटू टू, ये आ जाएगा eight c square divide upon two. तो ये क्या मिल जाता है, ये मिल जाता है एक्चुअल में c plus minus three c upon two. तो माइनस वाला तो होगा नहीं, तो हमारे पास क्या होगा, हमारा आंसर क्या होगा, c plus three c upon two, यानी कि टू सी इज द आंसर. ठीक है, तो हमारा आंसर कौन सा हो गया, two c. So option D is correct. चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल क्या है बेटा, अगला सवाल बोला है कि एक अरेंजमेंट दे रखा है जो किसी सर्किट का पार्ट है, ठीक है, किसी कंप्लीट सर्किट का एक छोटा सा पार्ट है, वही दे रखा है। फिर the potential of point, potential at point A and B is V one and V two दे रखा है, ठीक है। Then potential at point P क्या होगा, ये आपसे पूछा है। एक बात तो हमें समझ में आ रहा है कि जो C one and C two है, यहाँ पे जो दो कैपेसिटेंस है, कैपेसिटर है, ये दोनों सीरीज में है, इसका मतलब है कि दोनों के ऊपर चार्ज इक्वल होगा। तो मैंने क्या किया कि मान लो पॉइंट पी का पोटेंशियल अपने हिसाब से कुछ भी मान लो, अपने हिसाब से अपने मन से कुछ भी मान लो। यहाँ पे पॉइंट पी का पोटेंशियल मान लीजिए कि वी है, क्या है, वी है, और मैं मान ले रहा हूं कि कुछ इस तरीके से यहाँ पे पूरा कहानी चल रहा है, ठीक है, यहाँ पे कुछ इस तरीके से चीजें चल रही है, कि ये पॉजिटिव प्लेट है तो ये नेगेटिव प्लेट होगा, ये पॉजिटिव प्लेट है तो ये नेगेटिव प्लेट हो जाएगा, ठीक है। अब ये मानने से हमें क्या बेनिफिट मिलेगा कि हम ये थोड़ी देर के लिए मान सकते हैं कि V1 ज्यादा है as compare to V2, ठीक है, क्योंकि पॉजिटिव प्लेट वाला पॉइंट हायर पोटेंशियल पर रहेगा। ये V1 हो गया, ये V2 हो गया और ये हो गया V, ठीक है। तो और इसका कैपेसिटेंस है C1, इसका कैपेसिटेंस है C2, तो इस पे भी चार्ज रहेगा Q, इस पे भी चार्ज रहेगा Q, ठीक है। तो मैंने बोला कि C1 into V1 minus V it is equal to क्या आ जाएगा बेटा, यहाँ पे C2 है, ये ये है आपका C2, यानी कि C2 into V minus V two, V minus V two. इसको सिंप्लीफाई करा जाए, इसको सिंप्लीफाई किया तो हमें V क्या मिल जाएगा, V वाले टर्म को एक तरफ करा जाए तो आपका आ जाएगा C1 plus C2 into V and it is equal to C one V one minus C two V two, if I am right, C one V one और इधर से आ जाएगा माइनस नहीं प्लस आ जाएगा, सॉरी प्लस आ जाएगा, ठीक है। C one V one plus C two V two, यानी कि V कितना आ जाएगा बच्चे, V is equal to आपका आ जाएगा C one V one plus C one V one plus, अरे मार्कर मुझे लेता है ऐसे, ठीक है, C one V one plus C two V two upon C one plus C two. This is the potential of point V, यानी कि option number C is correct, ठीक है। आगे बढ़े, आठवें सवाल पर चलते हैं। आठवां सवाल क्या है, दो पैरेलल प्लेट है बेटा, दोनों के ऊपर चार्ज दे रखा है एंड उसका कैपेसिटी सी दे रखा है, ठीक है। ये एक बढ़िया सा सवाल है, जनरली ऐसे सवाल आपके सामने नहीं दिखते हैं, तो इसका कॉन्सेप्ट एक्चुअली में समझ लेना। क्या लिखा हुआ है, then the potential difference between them क्या होगा। अब नॉर्मली तो आप ये जानते हैं कि सर एक पे चार्ज होता है प्लस क्यू तो दूसरे पे माइनस क्यू आता है, बट यहाँ पे तो कुछ और है। यहाँ पे कहानी क्या दे रखा है, यहाँ पे दे रखा है कि एक प्लेट के ऊपर चार्ज है Q1 और दूसरे के ऊपर चार्ज है Q2, ठीक है। तो इन दोनों प्लेट के बीच का पोटेंशियल ड्रॉप क्या है ये अपने से पूछा हुआ है, और यहाँ पे दे रखा है कि कैपेसिटी C है, ठीक है, चार्ज और कैपेसिटी दे रखा है, हमें निकालना है पोटेंशियल ड्रॉप। तो पोटेंशियल ड्रॉप निकालने का एक और तरीका बच्चे हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ा था, याद होगा अगर, delta V is equal to minus E dot D R. तो माइनस को कहानी हटा करके यहाँ पे सीधा कह देता हूँ कि जो पोटेंशियल ड्रॉप है दोनों प्लेट के बीच में, अगर मैं इसको मानता हूँ ये हायर पोटेंशियल पे है, ये लोअर पोटेंशियल पे है, तो आपका आ जाएगा जो डेल्टा वी है वो क्या आ जाएगा, electric field between the plates into जो गैप है प्लेट के बीच में वो डी।
अब electric field between the plates जो होगा बच्चे वो दोनों प्लेट के वजह से होगा, ध्यान से समझना। अब यहाँ पे दोनों चार्ज का मुझे नेचर नहीं पता तो मैं दोनों को पॉजिटिव मान लेता हूँ। तो अगर किसी एक पॉइंट पे आप लेते हो तो इधर वाला चार्ज जो भी होगा, यहाँ पे Q1 है और यहाँ पे Q2 charge है, तो दोनों इसके वजह से मान लीजिए इलेक्ट्रिक फील्ड आ गया E1 और इसके वजह से आ जाएगा E2, यानी कि नेट फील्ड जो हो जाएगा वो E1 minus E2 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, E1 minus E2। और किसी एक प्लेट के वजह से अगर आपको फील्ड याद हो तो होता था क्या, Q upon two A epsilon naught, ठीक है। तो अगर मैं नेट फील्ड की बात करूं E नेट, तो E नेट क्या हो जाएगा, E1 minus E2, यानी कि Q upon two A epsilon naught minus, sorry Q1 upon two A epsilon naught minus Q2 upon two A epsilon naught. तो ये आ गया नेट फील्ड। अगर नेट फील्ड आ गया तो मैं पोटेंशियल तो निकाल ही सकता हूं। तो पोटेंशियल ड्रॉप जो होने वाला है बच्चा वो क्या होगा, Q1 upon A epsilon naught, sorry two A epsilon naught minus Q2 upon two A epsilon naught into D, ठीक है। तो यहाँ पे Q1 minus Q2 upon ये क्या बनता हुआ दिख रहा है, ये बनता हुआ दिख रहा है D upon twice of A epsilon naught. तो ये क्या हो जाएगा, Q1 minus Q2, Q1 minus Q2 upon ये आपको दिख रहा है बच्चा ट्वाइस ऑफ C, यानी कि two A epsilon naught upon D, ऐसा कुछ बनता हुआ दिख रहा है। It means Q1 minus Q2 upon two C is the potential drop between the plates, यानी कि दिस इज द आंसर, ठीक है। अब आप इसको क्रॉस वेरीफाई भी कर सकते हो, ये वाला जो आपका स्टैंडर्ड कैपेसिटर था उसमें से, अगर आपको याद हो कि पोटेंशियल ड्रॉप होता था Q by C, तो Q2 के जगह आप माइनस क्यू रख दो और Q1 के जगह प्लस क्यू रख दो, तो देखो क्या आ जाता है, ये आ जाएगा आपका जो रिलेशन आया था कि Q माइनस माइनस प्लस है ना, तो plus two Q upon two C, यानी कि Q by C is the potential drop, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो बेटा अगला सवाल क्या है, यहाँ पे बोला है कि चार कैपेसिटर है आपके पास और ये चारों कैपेसिटर कुछ इस तरीके से आपको अरेंज करके दे रखा है, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, ऊपर वाले ब्रांच में चार्ज निकालूंगा बेटा और नीचे वाले ब्रांच में चार्ज निकाल के बेसिकली जिस भी दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल ड्रॉप पूछा है उसके पास वाले कैपेसिटर के अक्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप निकालूंगा और फिर हमारा काम बन जाएगा, ठीक है। तो अगर मैं सिंप्लीफाई करूं तो ऊपर वाले ब्रांच का जो हमारा सी इक्विवेलेंट आएगा, इसकी बात अगर करूं तो यहाँ पे हमें क्या दिखेगा, ये दोनों सीरीज में था तो सीरीज में था one into one point five divide upon one plus one point five, यानी कि ये क्या बन जाएगा, ये आपका बन जाएगा थ्री बाई टू और five by two, three by five, कितना बन जाएगा ये थ्री बाई फाइव। सिमिलरली अगर मैं इसकी बात करूं तो इसकी बात अगर की जाए तो ये कितना बन जाता है, 2.5 into zero point five upon two point five plus zero point five, कितना आ जाएगा ये? ये आ जाएगा आपका five upon four divide upon three, it means five upon twelve. तो ये हमने क्या करा, दोनों ब्रांच का इक्विवेलेंट कैपेसिटी निकाल लिया, ठीक है। जो दोनों ब्रांच था उसका हमने इक्विवेलेंट कैपेसिटी निकाल लिया। अब ये दोनों ब्रांच को एक बार रीड्रॉ कर लेते हैं। जब दोनों ब्रांच को हम रीड्रॉ करेंगे बेटा तो कुछ इस तरीके से दिखेगा वो। और इन इस सर्किट को 30 वोल्ट के बैटरी से कनेक्ट किया गया, तो ये 30 वोल्ट का बैटरी है, यानी कि इस पे चार्ज मैं मान लेता हूँ Q1 है, plus Q one and minus Q one, plus Q two minus Q two. तो Q1 कितना आ जाएगा, Q1 जो आ जाएगा आपका आ जाएगा वो सी वन, सी वन हमारा आ गया था थ्री बाई फाइव और सी टू आ गया था फाइव अपॉइंट ट्वेल्व, यानी कि सी वन वी वन, यानी कि सी वन है आपका three by five into V one कितना है थर्टी, तो three by five into thirty, तो ये आ जाएगा आपका एटीन माइक्रोकुलम, ठीक है। एंड क्यू टू की बात करें तो क्यू टू कितना आ जाएगा, क्यू टू आ जाएगा C two into V, C two into V two, C two is five upon twelve and V two भी थर्टी है, तो ये आपका कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा बेटा फोर थ्री जा ट्वेल्व एंड this is ten, तो ट्वेंटी फाइव बाई टू कितना आ जाएगा ये पच्चीस अपॉन चार, तो ट्वेंटी फाइव अपॉन टू और twenty five upon two micro coulomb, this is the charge, ठीक है। अब ये दोनों कैपेसिटर दोनों ब्रांच में हमने चार्ज निकाल लिए। जब दोनों ब्रांच में हमने चार्ज निकाल लिए तो अब हम अपना काम आसानी से कर सकते हैं। हमारा कुछ इस तरीके से था सर्किट, ठीक है। इस पॉइंट का अगर देखा जाए तो 30 वोल्ट पे था, ये है आपका वी ए। फिर सिमिलरली हमारा ये था 30 वोल्ट पे और ये था आपका वीबी, ऐसा कुछ था, ठीक है। अब यहाँ पे जो सी था ये था आपका 1.5, सॉरी 1.5 नहीं 1 है, ये कितना है 1 माइक्रोफैराड। और इस पे चार्ज कितना है, यहाँ पे चार्ज आपको दे रखा है 18 वोल्ट। तो जब चार्ज 18 वोल्ट दे रखा है, सॉरी 18 कूलम दे रखा है, माइक्रो कूलम दे रखा है, तो यहाँ पे पोटेंशियल ड्रॉप कितना आ जाएगा बच्चे, ये आ जाएगा आपका 30 माइनस वी ए into one is equal to how much, eighteen. तो यहाँ से आपका वी ए मिल जाता है, V A is equal to how much, twelve, this is twelve volt. Similarly यहाँ की बात करते हैं, यहाँ पे आपको ये कितना दे रखा था, ये आपको दे रखा था 2.5 माइक्रोफैराड, कितना, 2.5 माइक्रोफैराड। तो यहाँ पे अगर मैं देखूं तो कितना आ जाएगा, ये ये आ जाएगा 30 minus V B into two point five, two point five and it is equal to how much charge, charge कितना था 25 by two, twenty five by two, ठीक है। तो इसको अगर देखा जाए तो ये 10 से चला गया और ये 5, तो कितना हो जाता है, ये आपका आ जाता है V B is equal to twenty five, V B is equal to twenty five volt. हमें निकालना क्या था, हमें निकालना था V A minus V B, तो V A minus V B is equal to कितना आ जाएगा, it is 12 minus 25, it is minus 13 volt. So answer is minus 13 volt, option number D. ठीक है, आखिरी क्वेश्चन देखते हैं। आखिरी क्वेश्चन क्या है बच्चा, आखिरी क्वेश्चन दे रखा है the amount of charge flowing through the battery after closing the switch. इस स्विच को क्लोज किया जाए तो बैटरी से कितना चार्ज फ्लो होगा। एक्चुअली आपको चेंज इन चार्ज मतलब आप पहले बैटरी ने टोटल कितना चार्ज सप्लाई किया, उसके बाद फिर जब इसको आपने ऑन किया तो आप ध्यान से देखोगे कि ये टू सी का जो कैपेसिटर है वो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसका दोनों एंड एक्चुअली में सेम पोटेंशियल पे आ जाता है। ठीक है, तो इनिशियली जो था सर्किट ने बेसिकली जो सर्किट था ऐसा कुछ था, ये इनिशियल सर्किट था, है ना, इनिशियली सर्किट आपका ऐसा था और यहाँ पे जो सी इक्विवेलेंट था कितना था वो टू सी बाई थ्री और यहाँ पे आपने वी लगाया है, यानी कि इनिशियली जो था क्यू इनिशियल, क्यू इनिशियल कितना था, क्यू इनिशियल जो था बच्चा आपका two C by three into V. Now अब आपने जैसे ही after closing the switch, after closing the switch, जब आपने स्विच को क्लोज किया तो क्या हुआ, तब आपके टू सी का कैपेसिटर क्या हो गया, शॉर्ट सर्किट हो गया। जब टू सी का कैपेसिटर शॉर्ट सर्किट हुआ यानी कि जो सर्किट बचा वो सिर्फ और सिर्फ आपका यहाँ पे सी बच गया। क्या बच गया, सी और ये वी है, यानी कि क्यू फाइनल जो हो जाएगा बेटा वो क्या हो जाएगा, सी इंटू we. यानी कि जो अब आप ध्यान से देखें कि इनिशियली था two C V by three और फाइनली हो गया सी वी, यानी कि यहां से यहां तक जाने में जो चार्ज का डिफरेंस आ रहा है बेसिकली वही चार्ज बैटरी ने सप्लाई किया होगा। तो बैटरी ने कितना चार्ज सप्लाई किया, C V by C V minus two C V by three, यानी कि charge supplied by the supplied by the battery after closing the switch. जब आपने स्विच को क्लोज किया तो जो इसने चार्ज सप्लाई किया वो कितना हो गया, C V minus two C V by three, C V minus two C V by three यानी कि सी वी बाई थ्री। ठीक है बेटा, तो इस तरीके से हमने क्विज नंबर फाइव को कंप्लीट किया और जो इस क्विज का जो आखिरी क्वेश्चन था वो आपका क्वेश्चन नंबर, ये उसका आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि जो भी आपके क्विज नंबर फाइव में जो डाउट रहेंगे वो क्लियर हुआ होगा। ठीक है, एंड uh, मैं बार बार ये रिपीट कर रहा हूं कि आप क्विज देने से, आपके क्विज देने से फायदा क्या है। फायदा बेसिकली यही कि आपका टाइम मैनेजमेंट ठीक होगा। हर क्विज को जितना आप क्विज अटेम्प्ट करेंगे बेसिकली उससे क्या है, आप उतना ही अपने टाइम को ठीक, टाइमिंग को ठीक कर पाएंगे। बेसिकली टाइमिंग को ठीक करने का मतलब ये है कि आप हर सवाल को जो दो मिनट में आपको करना है आप उसको जल्द से जल्दी अटेंड कर पाओगे। इसलिए आप क्विज को जितना ज़्यादा ज़्यादा हो सके अटेंड कीजिए। ठीक है, बाकी आगे के क्विज जब आएंगे तो उसके भी सॉल्यूशन आपको दिए जाएंगे। ठीक है, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखो। Thank you.